हेलो फ्रेंड वेल्कम वैक टो मैं चैनल आज हम आपके लिए ने क्या हैं सबजियों के राजा आलू से बनने आला बहुत ही जड़ा चरफटा कुरकुरा और कराय नास्ता जिसे आप एक बाँ बना कर लंबे समय तक श्टोर कर सकते हैं और इस नास्ते को खाने के बाद आप वर्गर भूल जाएंगे तो चलिए फृत फट बनाना शुरू करते हैं दो अलु जिसको मैंने बॉइल कर लिए फिस छिल्के को निकाल लिया और यहां पर आलू को मैंने ठंडा कर लिया है आपको भी आलू को ठंडा करके इस्तमाल करना गरम आलू नहीं इस तरह कर लिए यहां पे भूएम पिछार नहीं किया हमघे कर दो यहां प прим हुंद्ध करना चलिए बना अब चलिए बनाना सूरक रह से फेले पहले आप कोई रेष्पी पसंदा हैसे वीडियो को लैक कर денे साथ कर देंने ताकि जैसे वीडियो अफ्लोड करूँ आपको नॉट्फिकेट से मिल पाए सबसे पहले और आप हमारी आसा नेस्वी का फाइदा उठापाए सबसे पहले तो चलते हैं बनाने के प्रोसेस की तरफ तो फ्रेंड आगे हैं गैस की तरफ हमने एक पैन में लिया है एक चमस तेल तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे जब हमारा तेल गरम हो जाएगा इसमें हम हाफ तीस्पून तक जीरा लानेंगे जीरे को हमें काला नहीं करना है हलका सा चटकाना है तो यहां पे जब देखिए हमारा चटक गया है तो हम भी यह प्याज भी यह प्याज को हम दिनी दिनी आज पर हलका सा गोल्दन ब्राउन करेंगे बहुत नहीं करेंगे चांब करना है तो फ्रेंड देखे हमारे प्याज हलका हलका सा गोर्लन ब्राउन होना शुरू हो चुकि जब यह हलका सा शुरू हो जाए तब इस श्टेट पे आप इसमें डाज दीजिए एक सिम्ला मिर्च क्योंकि बच्चों के हैंच के लिए काफी ज़्यादा जरूरी है केलसियम और बच्छे बहुत जदा खेल कोड़ करते हैं और केलसियम आपकी हड़ी को मच्बूती देता है तो वैसे तो वह सिम्ला मिर्च खाने वाले नहीं है तो इस तरीके से हम नाथ्टों में क्हिला सकते तो यहाँ पे हम सिम्ला मिर्च को अच्छे से प्याज के साथ भूनेंगे इसलिए हमने प्याज को हलका सा कम ही था तभी सिम्ला में चाट कर दिया है क्योंकि जब हम सिम्ला मिर्च को भूनेंगे तो प्याज भी हमारी अच्छे से भूल जाएगी तो फ्रेन अब इसमें हम डालेंगे एक्स हमने हरी मिर्च लिया है जो बड़े थी अगर आपके छोटी है तो आप दो ले देना और हमने दो इंच का अधरक लिया जिसको मैंने इस तरह से टुकडों में हलका हलका सा कट कर लिया है आप जहाएं पर इसको ग्रेल करके भी ले स कमच जाना तो यहां पर जब यह बिल्कुल अच्छे से भुन जाएंगा तब इसके अंदर हम कुछ मसाले आड़ करेंगे तो थोड़ा साम इसमें टर्मरी पॉर्डर डालेंगे फोड़ा सा चोथाई चमच गरम मसाला यह मेरा होममेड है अगर आपको इसकी रेस्प्री च कच्छापन दूर हो जाए तो यहां पर हमने नमक नहीं डाला है तो पहले हम मसालों को अच्छे से भुनने के बाद इसके अंदर नमक आड़ करेंगे तो फ्रेंड देखिए हमारे मसाले अच्छे से भुन गए है अब इसमें हम डालेंगे चौथाई चमच नमक आपने टे वाल कर पीश कर डाल सकते हैं या सोयावीन भी इस्तमाल किया जा सकता है तो यहां पर हम इसको अच्छे से आलू को भूनेंगे ताकि आलू की जितनी भी नमी है वो निकल जाए अगर आपका आलू बहुत जड़ा चित्षिपा है तो आप सिवात ने एक चमच बेसन को तेल सकते हैं कौन-कौन में तरह बिल्कुल हरा धनिया बहुत जड़ा पसंद करता है कमेंट बाक्स में जरूर बताना तो यहां पर अगर आप हरा धनिया नहीं खाते तो आप इसमें पूदीना भी आइड कर सकते हैं तो देखिए हमारा च्छट पटा सा आलू रैडी हो चुका पानी पानी को हमें एक उबाल आने का वेट करना है तो फ्रैंट देखिए हलकलका सा उबालाना शुरू हो गया है इस स्टेथ पर हम इसमें हाफ टीस्पून तक नमक डालेंगे विकि हमारा इसके अंदर भी नमक है तो हमें बैलेंस के साथ नमक डालना है जाला नमक नहीं गी ना हो तो आप इसकी जगा पर रिफाइंड ओयल या बटर का भी इस्तमाल कर सकते हैं तो देशी घी डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा तो यहां पर हम इसको बिल्कुल मेल्ट होने तक पका लेंगे यानि जब तक हमारा घी नहीं पीगलता है तब तक हमें पकाना है और तभी टेस्ट अच्छा आएगा हमारी डैस्पी में तो फ्रेंड अब इसके अंदर हम थोड़ा सा डालेंगे हींग चोधाई चमच और हींग डालके हम अच्छे से मेंट कर लेंगे तो देखिए घी हमारा बिल्कुल अच्छे से मेंट हो गया है आप इसके अ सूजी को हम इस तरह से डालेंगे और चलाते जाएगे तो एक साथ सूजी नहीं डालने यह नहीं तो अच्छा टेश्ट नहीं आएगा तो यह देखिए इस तरीके से कंटिनू चलाते वे हम इसे लोग फ्लेम पर पकाएंगे जिससे सूजी का टलर भी अच्छा हैगा और अच्छे से हमारी दानेदा सूजी बनेगी अगर आपके पास सूजी ना हो तो आप इसकी जगह पे चावल का अटे का भी इस्तमाल कर सकते हैं और यहां पर हम कंटीनियू चला इसलिए रहें ताकि इसमें गुटलिया ना पड़े और गैस का फ्लेम हमारा मेडियम है यह देखें कंटीनियू चलाते हैं मिसको पका लेंगे दो मिनट तक तो फ्रैंड देखें दो मिनट के बाद सूजी बिलकुर इस तरह से पैन छोड़ने लगती हैं सारी सूजी हमारी देखें कितनी दानेदार हुई है आपको करीर से दिखाते हैं और इस तरह से आप चेक कीज सूजी इसके अंदर ट्रांसफर कर लेंगे और इसको हलका सा ठंडा होने का वेट करेंगे बहुत ज़रा ठंडा नहीं करना है इतना ठंडा करना है कि हम इसे छूपाएं तो फ्रैंड देखें यह हलका सा ठंडा हो गया आप इससे हम डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च में पानी को सुखाने के बाद धनिया को कट करके डाला है और आप चाहें तो इसकी जगापर कड़ी पत्ते को भी डाल सकते हैं आप इसके अंदर हम डालेंगे चार चमश कॉन फ्रार के अगर आपके पास इसकी जगां पर मैदा का भी स्वान काल सकते हैं यह देए हमारा 2 तीन और यह हमारा चार चमत इससे नास्ता हमारा बहुत ज़्यदा कुलकुरा और क्रिस्पी बनेगा अगर आके पास यह नहों तो आप इसकी जगा पे मैदा का भी इस्तमाल किया कर सकते हैं अब इसको हम जब हलका सा गरम होगा तभी मिला लेंगे सारी चीजों को ताकि आपस में मिल जाए तो अगर आपको लगए जड़ा जलना है तो आपने हाथ को थोड़ा सा पानी में डाल कर भीगा कर तब इसे मसल मसल कर बिल्कुर डो के फॉर्म में जैसे आटा होता है रोटी मिल जाएगा तो हलका सा गरम होगा तभी हम करेंगे अब हम क्या करेंगे अपने हाथों को वाश करने के बाद इसे शेप देंगे तो यहां पर देखिए हमारा यह आलू जो था विविल्कुल अच्छे से ठंडा हो चुका है अब हम बनाना शुरू करेंगे पहले हाथ को व रिज कर लेना है और अब हम इस तरह से थोड़ा सी फोश्रण करेंगे नेवizione के आकार का बहुत द्ला बढ़ा नहीं लेन यह और इसको हम इस तरह से गूलब बनाऊंगे है अच्छे से तो यहां पे हमेस तारह से इसको एक से दो औस अच्छे तक कि ये बिल्कुल अच्छे से स्मूध हो जाए आप चाहे तो गून भी सकते हैं आप इसको हम इस तरह से थोड़ा सा फ्लैड कर लेंगे ये देखिए हो गया और आपने लगाया होगा तो बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं और यहां पर हमारा जो मसाला वालू था इसको हम और इसको हम इस तरह से सिलेंडर का शेप देंगे और इसको आप अपने हिसाफ से मैनेज कर सकते हैं जितना ज्यादा चाहें उतना ज्यादा भड़ सकते हैं जितना कम चाहें उतना कम कर सकते हैं और अब हमें इसको छुपाना है इसके अंदर ये देखिए बिल्कुल अच् गेहु कार कार देंगे जो वीट फ्लावर होता है उसकी तरह हम इसको इस तरह से बना के तयार करेंगे और इसके उपर डिजाइन डालेंगे कैसी आभी आपको दिखाते हैं यह देखिए हो चुका है रेडी अब हम नाइफ ले लेंगे यानी चाकू और यहां पर हम चाकू का उलता वाला भाग इस्तमाल करेंगे और इसको पर हम थोड़ा सा इस तरह से कट लगाएंगे यह देखिए बहुत जड़ा डीप नहीं होना चाहिए इस तरह से आपको कट लगाना है डियर देखिए कितना सुंदर लुक लग रहा है बिल्कुल गेहू लग रहा है न तो किस खेल लग रहा है जल्दी से कमेंज मोक से बताना तो इसी तरिकवे से हम बाकी भी तैयार मिलते हैं टो फ्रेंड से मिलते हैं तो चलते हैं घैस की तरब इसे बनाकर दिखाते हैं आपको तो फ्रेंड आ गया है, गैस की तरब एक पैन लिया, इसमें हमने तेल रखा है, आप चाहें तो इसे डी फ्राइ कर सकते हैं, मैं इसे कम तेल बनाऊंगी, सलो फ्राइ करूंगी, और यहाँ पे तेल को आपको अच्छे से गरम करना है, जो भी बरतन लीजे थोड़ा सा फैला हुए लीजे और भारी लीजे, तो तेल को में बहुत ज़रा धुमादार नहीं गरम करना है, लेकिन अच्छा सा गरम होना चाहिए हमारा तेल, तो यहाँ पे देखिए तेल हमारा बिल्कुल अच्छा से गरम हो गया है, तो अब अपने तयार नाश्ते को इसके अंदर डाल तो यहाँ पे आपको खयाल यह रखना है कि इसे डालते समय आपको गैस का फ्लेम मीडियम रखना है, अगर आप इसे हाई फ्लेम पर पकाएंगे तो यह फट जाएंगे, तो बहुत साए लोग की सिकायत होती ही कि जब भी सूजी की कोई भी चीज बनाते है, तो फट जाती उसका कारण यह रहता है कि आप लोग फ्लेम को हाई कर देते हैं, तो लोग फ्लेम पर बनाएंगे तो कभी भी नहीं पटेगा, तो यहाँ पे हमने इस तरह से डाल दिया है, अब इसको हम 2-3 मिनट तर पकने देंगे, फिर उसके बार टर्ण करेंगे, और उससे पहले आप इसका फ्लेम हमने मीजियम ही रखा है, हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है, नहीं तो यह अच्छा सा कुक नहीं होगा, और मजा नहीं आएगा खाने का, तो थोड़ा सबर से काम लेंगे, तो रिजट भी अच्छा हैगा, और लंबे समय तक आप इसे श्टोर कर पाएंगे, त आपका भी रिजट ऐसा आएगा, अगर आप मेरी टिपरेंट ट्रे को फालो करके बनाएंगे, तो देखिए हमारे नास्ते का फाइनल लुक इतना खुबसूरत है, तो चलिए हम पटापट इसको निकाल लेते हैं, फिर उसके बाद हम बाकी वर यह जो हमारा है, यह भी बन सकते हैं, और लंबे समय तक श्टोर कर सकते हैं, तो देखिए हमारा कितना प्यारा लग रहा है, चलिए आपको करीब से दिखा जेते हैं, यह देखिए कितना जदा क्रिस्पी है, और आप इसे लंबे समय तक श्टोर कर पाएंगे, इसे मैंने सर्प किया है, केचप के साथ आप इसे मोमोज चटनी के साथ ग्रीन चटनी के साथ दिखा सकते हैं और देखिए कितना कम तेल सोपता है तो देखिए हतेलियों पर प्रस करने तो तेली तेल नजर नहीं आ रहा है क्योंकि यह बहुत ही जड़ा क्रिस्पी बनता है और आप अगर इसमें थोड़ा सा कॉंट से जरूर बताना रैस्पी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दिना और फैमली और प्रेंट के साथ इससे जरूर स्यार करना अगर आप हमाई चैनल पर नहें है तो हमाई चैनल को नौट्विकेशन बेल को जरूरूर आपको नौट्विकेशन मिल पाए सबसे पहले और सबसे पहले तो चलिए सुपर टेश्टी रास्ते को प्राइब करते हैं भी बनाएए खाइए बाइन टेक के लब यू ओल